सल्मान खान का विवादित शो बिग बॉस 14 अब धीरे धीरे फिनाले की ओर पढ़ रहा है लेकिन मेकर्स हैं की मानते ही नहीं इस शो में आए दिन नएने ट्विस्ट आ रहे हैं जिससे दर्शकों का एकसाइटमेंट देखते ही बन रहा है हाले में बिग बॉस के घर में चैलेंजर्स के तौर पर एंट्री लेने वाले मनु पंजाबी ने तो आते ही तहल का मचा दिया है जी हाँ खबरों की माने तो वो इस हफ़ते घर के नए कैप्टन बनने वाले हैं हाली में शो में कई नए चैलेंजर्स को बुलाया गया है, इस लिस्ट में कश्मी रशा, राहुल महाजन, मनु पंजाबी, अर्शी खान और विकास गुपता के नाम शामिल है बिग बॉस 14 के अपकमिंग एपिसोड में बिग बॉस घर वालों को एक नया कैप्टेंसी टास देने वाले हैं, इस टास को जीतने के बाद मनु पंजाबी घर में अपनी हुकूमत चलाते हुए नजर आएंगे बता दें कि मनु पंजाबी साल 2010 के बिग बॉस में आये थे, उस सीजन में भी मनु पंजाबी ने अपने खेल से लोगों का दिल जीत लिया था मनु पंजाबी ने भले इस शो का खिताब अपने नाम ना किया हो लेकिन आज वो लाको करोडो जनता के दिलों पर रास करते हैं शो में मनवीर्ज गुर्जर के साथ उनकी दोस्ती की जलक पूरी दुनिया ने देखी थी बात करें इस साल के सीजन की तो इस बार के फाइनलिस्ट में रूबीना दिलाइक, जैस्मीन भसीन, अभीना शुकला और एजास खान बचे हैं अब देखना होगा इन में से कौन से सदस्ते चैलेंजर्स के हर परिक्षा को पास करके आगे बढ़ेंगे मनु पंजाबी की कैप्टेंसी से जुड़ी ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा साथ ही बिग बॉस से जुड़ी ऐसे ही चटपटी और मसालादार खबरों के लिए बने रहे बॉलिवुड लाइफ के साथ